Hello friends, नमस्ते और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ हमारे YouTube चैनल पर। तो friends umeed krti hu ki aap sab theek honge, अच्छे से होंगे। Friends aaj की वीडियो एक छोटी सी vlog होने वाली है। तो friends आज के दिन की शुरुआत होती है वो भी मोटू महाराज से। तो ये दाना खाने के लिए आ रहा था तो मैंने इसको दाना दिया, क्योंकि दाना भी लाने वाला हो गया है, दाना है नहीं, तो आज इसको मैंने सिर्फ चावल दिया खाने के लिए। तो friends फाइनली मोटू महाराज आ गया है दाना खाने के लिए, और ये भी जब दाना खाने के बाद चला जाएगा। Friends आज सुबह सुबह ही बहुत तेज़ बारिश होने लगती है। Friends जब ये बारिश रुक जाएगी तब मैं छत पर जाकर सभी कबूतरों को दाना डाल दूँगी। Friends आप सोच रहे होंगे कि मैं इतने दिनों से मैं वीडियो क्यों नहीं कंटिन्यू कर पा रही हूँ। Friends इसके पीछे एक रीज़न है, जो snowy है उसकी तबीयत ख़राब चल रही है, तो अभी उसकी जो पिछले हफ्ते से उसकी दवाई चल रही है, तो अभी वो तो काफ़ी हद तक ठीक है, लेकिन आज फिर से डॉक्टर के पास चेकअप के लिए जाना है। तो friends अभी तो मैं चलती हूँ डॉक्टर के पास snowy का चेकअप कराने के लिए। तो friends जब मैं आऊँगी डॉक्टर के पास से तब मैं आपको आ, सारा इसका डिटेल्स में बताती हूँ कि इसको हुआ क्या था। तो friends फाइनली मैं डॉक्टर के पास आ चुकी हूँ snowy को लेकर। तो friends हो सकता है कि मैं अंदर का वीडियो कैप्चर ना कर पाऊँ, क्योंकि friends अभी से ही मुझे अंदर से जो dogs की आवाज़ें हैं वो आ रही है। Friends यहाँ पे एक ही तरह का एनिमल नहीं आते हैं, यहाँ पे लगभग सभी तरीके के एनिमल्स का चेकअप होता है, चाहे वो पशु हो चाहे वो पक्षी हो। तो friends चलिए अब मैं snowy को लेकर अंदर चलती हूँ। तो friends फाइनली मैं अब snowy का हेल्थ चेकअप करवा के मैं घर जा रही हूँ। तो friends आपको मैं घर जाके बताती हूँ कि वहाँ पे क्या-क्या अभी डॉक्टर ने कहा है और क्या हुआ है snowy को। तो friends आपको तो याद ही होगा कि snowy के चार बच्चे थे। तो friends उन चारों बच्चों में से किसी ने शायद आपको पता ही है कि वो शाम सुबह में फीड करवाते थे। तो friends शायद ही बच्चे ने जो snowy के निपल्स है उसमें स्टक कर दिया था, जिसकी वजह से snowy को इन्फेक्शन हो गया। तो friends जैसे ही हमको पता चला कि snowy को इन्फेक्शन हो गया है, तो friends उस टाइम हमने तुरंत ही डॉक्टर को कंसल्ट किया और उसकी दवाई हमने करवा दी थी। तो friends वो जो इन्फेक्शन था वो तो ठीक भी हो गया था, लेकिन जो बाद में अचानक पैचेस बनने लग गए थे वहाँ पे, तो उसने वो पैचेस को च्यू कर दिया। तो friends वहाँ पे फिर से अब जख्म हो गया था और वो भी बहुत ज़्यादा हो गया था। तो friends फिर से हमने डॉक्टर को कंसल्ट किया और जैसे जैसे उन्होंने बताया कि ये दवाई इतने टाइम पे देनी है, तो वैसे ही हम दवाई उसको देते गए। तो friends अब जो snowy का घाव है वो तो अब काफ़ी हद तक ठीक है। तो आज हम फिर से गए थे डॉक्टर के पास, तो डॉक्टर ने ज़ख्म को देख के उन्होंने एक दवाई बंद कर दी है और बाकी दवाई चल रही है। तो friends जैसा कि आपको पता ही है कि अभी बारिश का टाइम है, तो friends इसकी बारिश के टाइम में ख़ास ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि बारिश के टाइम पे आपको पता ही है बहुत ज़्यादा कीड़े मकोड़े, मक्खी मच्छर वगैरह होते हैं। तो अगर ऐसे में अगर मक्खी मच्छर जो है इसके ज़ख्म पे बैठ जाएंगे तो उसको कीड़े होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो इसलिए हम इसका ख़ास ध्यान रखते हैं साफ़ सफाई का भी। तो friends ये तो था छोटा सा vlog.
तो friends जो भी हो, तो आई होप friends आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो मेक श्योर इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो friends मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye friends, thanks for watching.